नमस्कार दोस्तों, the Dynamic Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो हम पिछले क्लास को आज कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ते हैं। पिछले क्लास में हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था क्या, कि यदि हम करंट कैरिंग, अ, कंडक्टर को यदि हम मैग्नेटिक फील्ड के, अ, बीच में या उसके वजह, प्लेस में, अ, रख दिया जाए तो उस पर एक फोर्स एग्जर्ट होता है। और क्यों फोर्स एग्जर्ट होता है वो हमने पिछले क्लास में एक्सप्लेन किया है। तो वहाँ पे जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर पे जब हम फोर्स, अ, करंट कैरिंग कंडक्टर जो होता है उसको मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखते हैं तो उस पर फोर्स कैसा लगता है, या तो इस तरह से मोशन होगा या तो इस तरफ मोशन होगा, या ऊपर होगा या तो नीचे होगा। वो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन पे डिपेंड करता है और करंट के डायरेक्शन पे डिपेंड करता है कि क्लॉकवाइज इसका करंट का डाउनवर्ड है अपवर्ड है, ठीक है। सो वो ये हमने समझा। अब लेकिन हमें उससे काम लेना था। जब हमें पता चल गया, फ्राइडे को ये पता चल गया 1821 में पहली बार कि यदि मैं कोई मैग्नेटिक फील्ड के बीच में करंट कैरिंग कंडक्टर रखता हूँ तो इस पर एक फोर्स एग्जर्ट होता है, और इस फोर्स एग्जर्ट होने से हमें ये कंडक्टर क्या मिलता है, चलते हुए मिलता है, मोशन में हो जाता है इस फोर्स के कारण। सो इसी को हमें अप्लाई करना था अपने डे टू डे लाइफ में, डि-, कुछ डिवाइस बनाने थे। तो फिर हमने सोचा कि जब इसमें, अ, मोशन आ सकता है तो फिर क्यों ना इसमें हम ऐसा इसका शेप दें कि ये रोटेट करना स्टार्ट कर जाए। ये करना क्या, क्या करना स्टार्ट हो जाए, रोटेट करना स्टार्ट कर जाए। पहले ये लीनियर मोशन कर रहा था, पहले कैसे लीनियर ऐसे मोशन कर रहा था, ये ऐसे इस पर फोर्स लगा ऐसे चल गया। हमने पिछले क्लास में बताया था कि ऊपर ऐसे जाता है या नीचे आता है। तो ये तो हो गया लीनियर मोशन। एक तो होता है, देखो मोशन मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि मोशन में दो तरीके से होते हैं कि, अ, एक लीनियर होता है, एक रोटेशन होता है। हम बोलते हैं पंखा चल रहा है, पंखा चलता नहीं है, पंखा रोटेट करता है। पंखा रोटेट करता है अपनी ही जगह पे, क्या करता है वो पोजीशन चेंज करता है। बोलेंगे पोजीशन कैसे चेंज करता है, वो तो एक ही जगह लटका हुआ है। तो हम, अ, कोई ज़रूरी नहीं कि हर बार, अ, लीनियर, अ, चेंजमेंट होगा तभी हम उसको मोशन समझेंगे। अपने एंगल को चेंज करना भी क्या कहलाता है, एक मोशन ही कहलाता है, जिसे हम रोटेशनल मोशन कहते हैं। ओके, तो हम क्या समझे कि जब ये लीनियर मोशन कर सकता है तो इसमें रोटेशन भी आ सकता है। कैसे? रोटेशन लाने के लिए हमें ज़रूरी होता है, एक नाम आपने सुना होगा, ट्विस्टिंग फोर्स। ट्विस्ट करना मतलब उसमें टॉर्क जनरेट करना। जैसे मैं बात करूं एग्जांपल, आपको साइ-, साइकिल का हैंडल होता है, साइकिल के हैंडल को जब आप पकड़े होते हैं दोनों हाथ से तो उसे मोड़ना होता है। तो जब आप मोड़ते हैं उसको, या इधर या इधर मोड़ते हैं, तो आप अपने हाथ जो दोनों तरफ से फोर्स लगा रहे हैं उसमें वो फोर्स कैसा है, लीनियर फोर्स है। कैसा फोर्स है, लीनियर मोशन दे रहे हैं। लेकिन क्या वो, अ, आपका जो हैंडल है उसको मोड़ने से साइकिल आगे बढ़ जाती है? नहीं, नहीं बढ़ता, वो जस्ट अपना डायरेक्शन चेंज करता है। तो आपने लीनियर फोर्स लगाया, लीनियर, अ, मोमेंटम किया उसमें, लेकिन आपको रिजल्ट क्या मिला, आपको रिजल्ट मिला एज ए रोटेशन।
साइकिल का जो सेंटर है वो अपनी ही जगह है, लेकिन उसका क्या हुआ, उसका डायरेक्शन चेंज हो गया। तो हमने यहाँ क्या कर दिया, ट्विस्ट किया। हमने क्या किया, उसको ट्विस्ट किया। और इसी ट्विस्टिंग फोर्स को physics के भाषा में हम बोलते हैं टॉर्क। यहाँ पे क्या होता है, टॉर्क। जैसे हमें आ, किसी को चलाने के लिए फोर्स ज़रूरी होता है, इसी तरह से हमें किसी चीज़ को घुमाने के लिए टॉर्क ज़रूरी होता है। ठीक है, तो torque is a existing force which is in rotating any element in rotating condition. तो वहाँ पे हम कहेंगे कि यहाँ पे टॉर्क अप्लाई हो रहा है। ठीक है, आप जब किसी चीज़ को, ढक्कन को या किसी भी चीज़ को आप खोलते हो तो वहाँ क्या करते हैं, हम टॉर्क लगा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि हम फोर्स जो लगा रहे हैं वो लीनियर में नहीं होकर वो रोटेशन में जा रहा है, तो टॉर्क हो गया। चलो ये तो हमने बेसिक डिस्कस कर लिया, उसी का यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा। तो हमने क्या किया कि एक ऐसा कंडक्टर का शेप बना दिया जिसमें कि हमारा वो घूम सके, वो रोटेशन कर सके। कैसे? तो हमने जो कंडक्टर को लिया और उसको हमने रेक्टेंगुलर शेप में मोड़ दिया, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, हमने इसको रेक्टेंगुलर शेप में मोड़ दिया। चलिए अब मोड़ने से हुआ क्या यहाँ पे, तो ये हुआ, मैं इसको देखो, मैं ये, ये जो मैग्नेट है ये थ्री डी में बनाने के लिए मैं इसको टिल्ट बनाया हूँ, वैसे ये सीधा होता है। ठीक है, तो मैं यदि समझाऊँ आपको तो ये कंडक्टर जो है वो इस तरह से कुछ लाइक है, इस तरह से। ठीक है, ये कंडक्टर इसको हम रेक्टेंगुलर में शेप दे दिए, इसको मैंने रेक्टेंगुलर शेप दे दिया। अब इस रेक्टेंगुलर शेप में हमें इसे घुमाना है, हमें इसे घुमाना है तो घुमाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम इसे मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रख दिए। मैग्नेटिक फील्ड के बीच में क्या कर दिया हमने, इसे रख दिया। अब मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा तो हम इस पर इस पर क्या फोर्स एग्जर्ट होगा, फोर्स एग्जर्ट होगा, बिल्कुल होगा। लेकिन हमने क्या कंडीशन पढ़ाया था, एक कंडीशन आपको ध्यान है, मैंने ये बताया था कि फोर्स एक ही कंडीशन में एग्जर्ट हो सकता है जब आपका जो करंट कैरिंग कंडक्टर है उसकी जो पर, करंट की डायरेक्शन है और जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो दोनों क्या होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, तभी फोर्स एग्जर्ट होगा। आप खुद सोचो कि ये, ये जो ये मार्कर मैंने लेने लिया और ये जो एक मार्कर है ये इस पर फोर्स तभी अप्लाई करेगा जब ये इस पर परपेंडिकुलर जाएगा, ये इसके परपेंडिकुलर जाएगा। यदि ये पैरेलल जाएगा तो फिर ये कैसे, ये दोनों यदि पैरेलल हो जाता है तो ये फिर किस बात का फोर्स, फोर्स तो नहीं लगेगा ना। सो, हम ये कंडीशन यहाँ से भी ध्यान रख सकते हैं, इस एग्जांपल से आप ध्यान रखना कि मैग्नेटिक फील्ड और करंट के डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर होगा तभी वहाँ पे फोर्स एग्जर्ट होगा। ओके, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, क्या है करंट का डायरेक्शन क्या है। ओके, तो देखिए ये अभी जो हम पढ़ा रहे हैं, ये मैं पहले क्लियर कर दूं, ये इलेक्ट्रिकल मोटर का हम वर्किंग और कंस्ट्रक्शन पढ़ रहे हैं कि कैसे मोटर का कॉन्सेप्ट आया, कैसे हमने मोटर को कॉन्सेप्ट में जो हमारे जो रूल था जो फैराडे ने ऑब्जर्व किया था उसको हमने कैसे मोटर में अप्लाई किया। तो ये हमारा डायरेक्शन, मतलब ये एक सिंपल कंस्ट्रक्शन है हमारा इलेक्ट्रिकल मोटर का। तो हमने इसमें करंट कैरिंग कंडक्टर रखा, ये टेढ़ा नहीं रहता, ये सीधा रहता है। ये मैं थ्री डी बनाना था मैग्नेट को, इसलिए मैंने ऐसे टेढ़ा किया।
तो ये कंडक्टर को यहाँ पे रखा। अब मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होता है बताओ? मैग्नेटिक फील्ड का यदि यहाँ पे जो दोनों ये मैग्नेट है, ये किस टाइप का मैग्नेट है? ये परमानेंट मैग्नेट है। आप इधर यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेट भी यूज किया जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेट भी यूज कर सकते हैं, वो भी एक मैग्नेट है। वो तो और हमारे लिए अच्छा है कि हमें जब चाहिए, ज़्यादा पावर चाहिए तो हम उसको फ्लक्चुएट भी कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये परमानेंट मैग्नेट है, इसकी शेप कैसा है? कर्व टाइप का है। ये जो है ये ऐसे दो हमने लगाया, इधर से इधर से। ओके, सो ये हमारा हमने क्या किया है, ये हमने जो लिया है इधर नॉर्थ वाला लिया है, ये जो फेस है ये, ये नॉर्थ है, और ये जो है इधर ये जो फेस है ये साउथ है। अब हमें पता है कि इधर नॉर्थ है इधर साउथ है, तो हम क्या करेंगे, ये जो फेस आप देख रहे हो ना ये नॉर्थ है इसका, ये नॉर्थ है और ये इसका साउथ है, इधर वाला जो आपको बैक पोर्शन दिख रहा है, ये इधर जो फ्रंट फेस है ये साउथ है, इसका बैक फोर नॉर्थ है। तो इस तरह से हमने अरेंजमेंट इसको किया। अब हमने, अ, इसको क्या करना है, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करना था। तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हम कैसे पता करते हैं, हमें पता है कि, अ, नॉर्थ पोल से एग्जिट करता है और साउथ पोल से एंटर करता है। तो हमारा डायरेक्शन क्या होता है, हमने पढ़ रखा है। तो हम यहाँ से लिखेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरह से होगा। मैं इसको मान लो ये प्ले, ये कंडक्टर यहाँ पे है, तो इधर ये नॉर्थ है और इधर साउथ है ये, तो ये डायरेक्शन लग, ये लाइक इधर से होगा, ठीक है। ये डायरेक्शन होता है नॉर्थ टू साउथ होता है अपना मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। ओके, ये हमने समझ लिया, डायरेक्शन इधर है, मान लो, मान लो क्या है ही, होता ही है। तो अब हमें इस कंडक्टर में, अ, मैंने करंट को फ्लो कराया, करंट हमारा अभी लाइक इस डायरेक्शन में है, इधर से गया फिर इधर आया और फिर इधर आया। ओके, इस डायरेक्शन में जा रहा है। अब क्या करना है हमें, अब हमें इस पे दिखाना है कि इस पे फोर्स किधर एग्जर्ट होगा, फोर्स किधर एग्जर्ट होगा। तो हम फोर्स का डायरेक्शन पता करना है, तो फोर्स को डायरेक्शन पता करने के लिए हम किनको याद करेंगे, फ्लेमिंग्स के लेफ्ट हैंड रूल को याद करेंगे। फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल क्या था कि ये क्या बताता है, ये जो फोर फिंगर है इसको, ये क्या बताता था हमारा, ये हमें बताता था, अ, मैग्नेटिक फील्ड, और ये जो मिडिल फिंगर है ये हमें बताता है करंट का डायरेक्शन, और उसके बाद जो ये थंब होता है ये हमें बताता है, बताता है कि किधर फोर्स एग्जर्ट होगा उसका डायरेक्शन। तो चलिए हम इसको कोशिश करते हैं कि देखते हैं किधर इसका डायरेक्शन मिलता है मुझे। तो हमने ऐसे रखा, ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, इधर हमने मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, लेकिन करंट का डायरेक्शन क्या है, ये तो करंट का डायरेक्शन आ रहा है, ये इधर आ रहा है, लेकिन हमें तो चाहिए ऊपर का करंट का डायरेक्शन, ये ऊपर चाहिए करंट का डायरेक्शन। तो हम अपने हाथ को क्या करेंगे, इसको हाथ को ऐसे मोड़ देंगे, ऐसे मोड़ दिए, ठीक है, क्योंकि हमारे हाथों का क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम 6 है, हम कैसे भी मोड़ सकते हैं थ्री डी में। तो हमने क्या किया, अपने ये सब परपेंडिकुलर हैं, हमने एज इट इज़ रखा और इसको ऐसे मोड़ दिया।
अब ऐसे मोड़ दिया, अब देखो करंट का डायरेक्शन ऊपर हो गया, करंट का डायरेक्शन ऊपर हो गया ना, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इधर है, और ये अंगूठा किधर जा रहा है, अंगूठा जा रहा है अब ये अंदर, अंगूठा अंदर की ओर जा रहा है। तो डेट मीन्स इस पर फोर्स जो लगेगा वो आप यहाँ पे ऐसे मान के चलो डाउनवर्ड मान लो। अब मैं बोर्ड पे अंदर की कैसे दिखाऊँ फोर्स, आप एजम्पशन करो डाउनवर्ड ऐसे, ठीक है, अंदर की ओर लगेगा। तो मतलब इस जो इधर वाले जो पोर्शन है इस पर अंदर की ओर फोर्स एग्जर्ट होगा। अब इधर वाले पे आते हैं, इधर वाले पे क्या होगा, तो इधर वाले पे ये डायरेक्शन है, तो इसमें भी फ्लेमिंग का लॉ लगाते हैं, तो फ्लेमिंग रूल लगाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, देखो ये डायरेक्शन तो अभी भी मैं, okay sorry for disturbance, video disconnect हो गया। अब मैं कंटिन्यू करता हूँ। कहाँ थे अपन, अपन थे कि मैं यहाँ पे जब हमने करंट को रिवर्स किया, मतलब इस डायरेक्शन में जब हमने इस कंडक्टर के हमने कि इधर left left hand right hand side का जब हम किए, इधर लेफ्ट हैंड साइड का देख लिए कि इसका इस पर फोर्स फोर्स किधर लग रहा है, डाउनवर्ड लग रहा है अंदर की ओर। जब हम राइट हैंड साइड की तरफ का करंट देखते हैं तो इसका करंट का डायरेक्शन उल्टा हो जा रहा है, ठीक है। तो अब करंट का डायरेक्शन उल्टा है तो मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसे ही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे करना पड़ेगा हाथों को। ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया, ये करंट हो गया नीचे, और ये जो अंगूठा बता रहा है ये क्या बता रहा है, ऊपर की ओर बाहर की ओर बता रहा है। तो हमें फोर्स इस पर किधर लगेगा, इस पर डाउन अपवर्ड फोर्स लगेगा। मतलब आपको मैं दिखाऊं ऐसे, तो मैं ये पेज को दिखाऊं ऐसे, ये समझो ये है, ठीक है। तो इस पर कैसा फोर्स लगेगा, ये अभी ऐसे हॉरिजॉन्टल है, ये हॉरिजॉन्टल है, तो इस पर ऐसे फोर्स लगेगा, इस पर नीचे की ओर फोर्स लगेगा, इस पर ऊपर की ओर फोर्स लगेगा, तो ये क्या होगा, ट्विस्ट हो जाएगा, ये ट्विस्ट हो जाएगा इस तरह से। उसी तरह से जिस तरह से हैंडल पे आप इस हाथ से इधर की ओर खींचते हो, इसको इधर पुश करते हो तो वो डायरेक्शन चेंज हो जाता है उसका। तो इसी तरह से ये भी, ये पहले ऐसे था, इस पर इधर की ओर फोर्स लगेगा, इस पर इधर लगेगा, तो ये ऐसे ट्विस्ट कर जाएगा, ठीक है। ये ट्विस्ट कर गया, ट्विस्ट तो कर गया, अब ये वर्टिकल पोजीशन में आ गया। कैसे, ये वर्टिकल पोजीशन में आ गया। तो अब क्या होगा, अब यहाँ पे क्या होगा, तो जैसे यहाँ पे आया तो फिर अब इस पे फोर्स क्या हो जाएगा, अब तो इस पे जो करंट की डायरेक्शन है वो यहाँ पे यहाँ वर्टिकल में कर दिया, उसके बाद फिर आगे कैसे रोटेट करे, तो आगे कैसे रोटेट करे इसके लिए हमने क्या रूल बनाया कि हम क्या करेंगे, जैसे ही ये वर्टिकल पोजीशन में आएगा तो हम इसका करंट का डायरेक्शन चेंज कर देंगे। हम क्या करेंगे, करंट का डायरेक्शन चेंज कर देंगे। जब करंट का डायरेक्शन चेंज करेंगे तो फिर क्या होगा, कंटिन्यू वो रोटेट करेगा। करंट का डायरेक्शन कैसे चेंज करेंगे उसको समझिए आप। तो पहले ये करंट का डायरेक्शन ऐसे जा रहा था, जा रहा था, चलो उस पर जब लगाए तो हमने फोर्स देखा कि ऐसे रोटेट किया। यहाँ पे हम यूज करते हैं एक रिंग यूज करते हैं, कम्यूटेटर जिसे हम बोलते हैं। ये कम्यूटेटर होता है, रिंग होता है। ये रिंग इस तरह से मानो आप, ये एक सेकेंड, ये ऐसे मान लो ये रिंग है, ठीक है, ये रिंग है और हमने इसे बीच से ऐसे काट दिया, हमने इसको बीच से ऐसे काट दिया। अब इस रिंग को जो है ना, ये रिंग जो है, ये रिंग, अ, डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं होता है तार से, क्योंकि ये जो रिंग होता है ये कनेक्टेड, कनेक्टेड होता है ये हमारे रेक्टेंगुलर कंडक्टर से, जो रेक्टेंगुलर कंडक्टर है इससे कनेक्टेड होता है। तो यदि मैं वायर को डायरेक्टली कनेक्ट कर दूँगा रिंग से तो हमारा वायर क्या कर देगा, ट्विस्ट कर देगा, वायर को साथ में लेकर रोटेट कर जाएगा। तो इसलिए हम यहाँ पे एक, अ, एक मटेरियल का यूज लेते हैं, कार्बन। किसका यूज लेते हैं, कार्बन का हम ब्रश यूज करते हैं। कार्बन का ब्रश किसमें माउंटेड होता है, वो जो हमारा मोटर का जो ऊपर वाला लोहे का जो, अ, पेरिफेरियल होता है उसमें माउंटेड होता है। तो ये अं-, ये, अ, कार्बन ब्रश है, ये कार्बन ब्रश है। अब ये कार्बन ब्रश घूमता नहीं है, ये कार्बन ब्रश जो है वो स्टैटिक होता है। ओके, तो ये कार्बन ब्रश घूमता नहीं है, ये स्टैटिक होता है। घूमता कौन है, ये रिंग घूमता है, ये रिंग घूमता है। अब रिंग घूमने से फिर डायरेक्शन कैसे चेंज होगा, तो सपोज कि मानो कि ये इस पोजीशन में आया, ये पहले ऐसे वर्ट, ऐसे हॉरिजॉन्टल था और फिर ये ऐसे रोटेट ऐसे किया। जैसे ही ऐसे रोटेट किया तो उस कंडीशन में क्या होता है कि ऐसे ही रोटेट किया। अब अभी ये वाला मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पे, तो इससे ज़्यादा क्लियर होगा। ये मान लो एक्स, इधर वाले हाफ पार्ट को जो रिंग है और इधर वाले रिंग को मान लेते हैं हम वाई। ओके, तो एक्स और वाई ये रिंग है। ओके, तो एक्स वाई अभी इधर वाला पोजीशन, जैसे ये इधर से प्लस में जा रहा है तो ये डायरेक्शन ये मान लो ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला, ये कार्बन। और कार्बन क्यों, क्योंकि कार्बन यहाँ यूज करते हैं क्योंकि कार्बन क्या होता है यहाँ पे, अ, हमें कंडक्टर की तरह इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है। जैसे यहाँ से चार्ज पार्टिकल जाता है तो वो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र होने दे देता है, दैट्स वाई हमें इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं होता है और हमारा काम भी हो जाता है कि आप इससे, अ, इसको इसके साथ टाइटली स्क्रू के साथ, मतलब ये जो कार्बन है ना, ये कार्बन, अ, पा-, कार्बन का जो ब्रश है उसको टाइटली स्प्रिंग से क्या कर दिया जाता है, टाइट कर दिया जाता है, ताकि वो ये जो, अ, रिंग कम्यूटेटर है उसके साथ चिपका रहे, उसके साथ क्या रहे, वो चिपका रहे। तो ये, अ, अभी डायरेक्शन क्या था, प्लस में था। जब ये एक्स, एक्स जो था किसके साथ था, प्लस के साथ था, जैसी, और ये वाई माइनस के साथ था। अब जैसे ही ये उल्टा होकर आएगा, जैसे वर्टिकल में आया, वर्टिकल में आया तो वर्टिकल में आया तो जैसे ही वर्टिकल के पोजीशन में आता है उस टाइम पे क्या होता है कि, अ, करंट जो होता है वो थोड़ी देर के लिए स-, बिल्कुल माइन, म-, माइक्रो सेकेंड के लिए, अ, वो कट ऑफ हो जाता है। उस माइक्रो सेकेंड में कट ऑफ होने में हम ये नहीं कहेंगे कि ये हमारा जो रेक्टेंगुलर ये कंडक्टर है ये रुक जाता है, नहीं, रुकता क्यों नहीं है? क्योंकि हमें पता है कि जब ये स्टार्टिंग में एक ऐसे हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल आया हुआ है, उस टाइम पे इसको मोमेंटम मिल जाता है, और जैसे ही एक बार मोमेंटम इसको मिल जाता है तो फिर क्या होता है, वो आगे की ओर फर्दर चलता है, आगे की ओर उसको फर्दर चलता है। लेकिन उसको कंप्लीट रोटेट कराने के लिए क्या होगा कि जैसे ही ये आगे आएगा ना, तो ये पोजीशन ऐसे चेंज किया, ऐसे पोजीशन चेंज किया, तो ये पोजीशन ऐसे पहले ऐसे था, फिर जैसे ये वर्टिकल आएगा तो कुछ वर्टिकल आएगा तो बिल्कुल ऐसे हो जाएगा, ठीक है, ये पोजीशन में ऐसे हो जाएगा। फिर जैसे ही ये फ्लिप होगा तो ये वाला जो पोजीशन है वो किस पे आ जाएगा, वाई वाला प्लस के साथ आ जाएगा, एक्स वाला इसके साथ आ जाएगा। तो डायरेक्शन चेंज हो गया ना, ये डायरेक्शन क्या हो गया, चेंज हो गया इसका, ब्रश, ये रिंग को चेंज होने से। अब डायरेक्शन चेंज हो गया तो पहले करंट इधर जा रहा था, पहले करंट क्या जा रहा था, पहले करंट ऐसे जा रहा था, अब उल्टा हो गया, तो उल्टा हो गया तो करंट अब कैसे हो जाएगा, ये ऊपर की ओर जाएगा, इधर, इधर से ऊपर जो हो जाएगा, ये नीचे की ओर हो जाएगा। अब इसका मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, ओ फोर्स का डायरेक्शन बताइए कैसे होगा। तो पहले इस पर किधर लग रहा था, डाउनवर्ड लग रहा था, अब इस पर किधर लगेगा, अपवर्ड लगेगा, अब इस पर अपवर्ड लगेगा, और इस पर किधर लग रहा था, अपवर्ड लग रहा था, तो अब इस पर डाउनवर्ड लगेगा। समझ में आया? तो इस पर अपवर्ड और इस पर डाउनवर्ड, तो क्या हुआ, फिर से इसको अगेन रोटेट करा देगा, अगेन इसको क्या करेगा, रोटेट करा देगा, आगे की ओर मूवमेंट करा देगा। तो इस तरह से हमारा क्या करता है, आ, हमारा इलेक्ट्रिकल मोटर वर्क करता है कंटिन्यूअस। फिर उसको करंट मिलता जाता है और हर एक हाफ रोटेशन में, ध्यान रखिएगा, हाफ रोटेशन में करंट का डायरेक्शन चेंज हो जाता है, और करंट का डायरेक्शन चेंज होने से फिर आगे की ओर उसको फिर से फर्दर मूवमेंट मिलता है। इस तरह से पहले ऐसे था तो फिर इसको ऐसे मिला, ठीक है, जैसे आया तो अब इस पर डायरेक्शन चेंज हो गया, डायरेक्शन चेंज हो गया तो अब इस पर क्या किधर लग हो जाए, इधर इधर लगने लगने लग जाएगा और इस पर इधर लगने लग जाएगा, तो फिर से ये ऐसे आ जाएगा, और फिर से अगेन अगेन फिर इस पर इधर लगेगा, फिर इस पर बाहर लगेगा, तो फिर ये ऐसे हो जाएगा। तो जैसे ये हाफ रोटेशन करता है ना, इधर से ऐसे आता है, उस टाइम पे थोड़ा सेकंड के लिए, माइक्रो सेकंड के लिए करंट कट ऑफ होता है, उसके बाद फिर ये अगेन अगेन फिर इस पर ये वाला ब्रुश जो होता है, ये ब्रश जो, सॉरी रिंग है, ये चेंज हो जाता है, ये चेंज हो जाता है, जिसके कारण फिर हमारा पहले ये वाई निगेटिव में था तो फिर अगले हाफ राउंड में क्या हो जाएगा, हाफ राउंड में ये पॉजिटिव पे आ जाएगा, तो डायरेक्शन हमारा चेंज हो जाएगा। तो इसी कारण फिर ये कंटिन्यूअस रोटेट करते रहता है एंटी क्लॉकवाइज में। समझ में आया? तो ये था हमारा वर्किंग ऑफ इलेक्ट्रिकल मोटर। इसी और इसी मोटर के बीच में हम क्या करते हैं, ये जो हमने दिखाया है आपको, ये हमने बीच में शाफ्ट, इसमें हमने शाफ्ट कनेक्ट कर दिया। शाफ्ट मतलब एक आयरन का रॉड होता है, ठीक है, उसको हम बीच में कनेक्ट कर देते हैं। जैसे तरह से, जिस तरह से हमारा ये रेक्टेंगुलर कंडक्टर घूमता है, ठीक है, तो उसी तरह से फिर उसी के डायरेक्शन में वो शाफ्ट भी घूमता है। अब हमें जो भी काम लेना है, हमें फ़ैन घुमाना है या हमें मिक्सी चलाना है, हमें जनरेटर चलाना है, तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे शाफ्ट में कनेक्ट कर देंगे।
ठीक है। यहाँ पे हम जो भी हमें काम चाहिए होता है, हमें वॉशिंग मशीन में मोटर लगा होता है वो रोटेट कराता है, तो हमें इसके शाफ्ट में यूज कर लेंगे। हर जगह हमें जो भी चाहिए वो काम होता है, हम उस शाफ्ट पे यूज करके फिर अपना काम कर, कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारा वर्क करता है इलेक्ट्रिकल मोटर। समझ में आया? ब्र का क्या क्या कंपोनेंट है? कंपोनेंट यही है, दो ब-, बस एक, अ, वो अपना मैग्नेट लो, एक हमें रेक्टेंगुलर शेप का हमने कंडक्टर लिया समझने के लिए, वो तो ये देखो समझने के लिए, लेकिन इस पर बहुत सारे बाउंडेड होते हैं, फिर इस पर भी बाउंड किया जाता है, तार का ल-, लपेटा लगाया जिसे हम आर्मेचर बोलते हैं, तो वो इतना ज़्यादा हायर क्लास के लिए है, आपको बस इतना बेसिक फंक्शन इसका पता होना चाहिए था। सो, हमने रिंग का फंक्शन समझा, इसको हम कम्यूटेटर क्या होता है, ये डायरेक्शन चेंज करता है करंट का। कार्बन, अ, ब्रुश क्या करता है, कार्बन ब्रुश हमें ये करता है कि हम इसको वायर को डायरेक्टली रिंग के साथ जोड़ेंगे तो रिंग तो इसके साथ घूमता है, ठीक है, तो रिंग घूमेगा तो वायर के साथ वो ट्विस्ट कर देगा तो हमारा काम बिगड़ जाएगा। तो हम यहाँ पे कार्बन ब्रश का यूज करते हैं और ये क्या करता है, जस्ट करंट को पास आउट करता है, ओके, और ये पूरा सिस्टम घूमता है और इस तरह से हमारा इलेक्ट्रिकल मोटर वर्क करता है और हम फिर इसको डिफरेंट डिफरेंट यूज और पर्पस के लिए हम यूज करते हैं। तो हम नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे हमारा जनरेटर कैसे वर्क करता है। और हाँ, एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो लेक्चर है, ये जो टॉपिक है, ये इस बार कोरोना के कारण आपके जो CBSE है उसने चेंजमेंट किया है कि इलेक्ट्रिकल जो मोटर है वर्किंग और जनरेटर, ये सब जो है आपके सिलेबस से दो तीन टॉपिक को रिमूव किया है। तो ये भी जो है इस बार C B S के, CBSE के द्वारा ये जो टॉपिक है ये हटाया गया है। तो चांस है कि इस पर क्वेश्चन नहीं आएगा, बट मैं आप एक बार इसको, अ, देखना ज़रूर, क्योंकि एक बार देखने से क्या जा रहा है, हो सकता है इस पर कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाए, तो जानकारी रखना ज़रूरी है। हाँ, आप इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना इसको, क्योंकि एग्जामिनेशन पर्पज़ से ये लो वेटेज हो जाएगा, तो आप इसको एक दो बार ही रिवीजन करना, जो टॉपिक आने वाला है उस पर हमें ज़्यादा फोकस करना है। तो हम, आई होप कि आपको आज ये क्लियर हुआ होगा, और यदि मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो एज यूजुअल आप हमें हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। Thank you.